मैं ज़्यादा समय नहीं लूँगा आपका लेकिन सीदी सी चर्चा करेंगे कि मेरे पास कोई भी फोन आता है किसी मीडिया का या किसी भी संदर्ब में मेरे विचार पूछने के लिए तो मैं उनको अपने विचार देता हूँ अब इहाली में कंगना रनौत का मसला जो थपड़कांड चल रहा है उस पर मेरी स्टेट्मेंट्स रिकॉर्ड करने के लिए कुछ लोग आए कि मीडिया आई पंजाब की की आपकी स्टेट्मेंट हम चाहते तो उसमें मैंने कहा कि जो काम हुआ है वो गलत हुआ है लेकिन जो लड़की ने अपने माबाप के लिए जो एक लड़की होती है जो अपने माबाप के लिए कुछ घलत नहीं सुन सकती है तो उसके मन में टीस थी तो उसने वो टीस निकाली है उसने एक बेटी का फरजदा की है लेकिन देश की बेटी का फरजदा नहीं कर पाई मैं सरासर इस घटना के लिए बिलकुल घलत कहता हूं ऐसी घटना नहीं होनी चाहिए सविधानिक तरीका है आप एलेक्शन लड़ें अगर किसी का विरूत करना है और उसमें अगर मैं सिरफ अपनी बात रखने के लिए अपने चैनल पर अपने पेस पर लाई वाया हूं कि कह काम सही हुआ है क्योंकि काम गलत है क्यों वी सिक्यूरिटी में जो है वो देश की प्रण लेते हैं परतिग्या लेते हैं कि हम देश की रक्षा करेंगे और उसके बाद अगर ऐसी बात होती है तो मैं बिलकुल भी इस शीज का समर्थन नहीं करता लेकिन उस बेटी ने जो उनकी माहों के लिए गलत बोला गया मैं उसको भी सही नहीं मानता किसी की भी माह के लिए बेटी के लिए बोलना गलत है उसको मौका मिला उसने उस काम को किया अपनी वर्दी को अपनी जिंदगी को ताक पर रखके उस काम को किया तो उसके लिए मैं मानता हों कि एक बेटी देश के अंदर किसी पर हात उठाना यह करना यह शूबा नहीं देता है, इससे बदनामी होती है, पंजाबी कहीं पर भी जाएंगे, जो भी फोर्स के अंदर होगा, अब छतनी करने लग जाएगी सरकार, देखने लग जाएगी कि इसको रखना है कि नहीं रखना, तो उस तर लोगों तक मेसेज गया है कुछ लोग कह रहे हैं कि मैं उस कंगनार नौत के अगेंस्ट बोल रहा हूं या मैं किसे के हख में बोल रहा हूं तो मैं बिल्कुल क्लियर बता दू कि मैं बिल्कुल भी कंगनार नौत के उस बयान के समर्थन में नहीं हूँ जो उसने कहा था कि टके टके पर बैठी है वो बिल्कुल गलत बयान था और दूसरा जो कुलविंदर कोहट जी ने किया है वो तरीका गलत है लेकिन किसी के बच्चे के मन में अगटीस होती है तो वो निका देना ये बड़ा मतलब एक दिलेरी की बात है पंजाब को पंजाब बड़ा ही शांत प्रियदेश प्रदेश है और बड़ा ही अच्छे लोग यहां रहते हैं बार बार उनको प्रवोक करना उसके बाद भी फिर कंगना जी ने कहा कि भी पंजाब में आतंकवाद है फाइदा है समझदारी है मैं सारे आनू फेर निवेदन करदा मेरे जड़े स्टेट्मेंट्स ने उना नू को माफिरा के ना लोका तक पचाया जावे पंजाब देखाई लोका देखाई मेरे चौन आड़या देफोन है कि तुसी कंगना दे गेंस्ट बोले हूं तुसी किस के नड़ कम हुए तुसी एलेक्शन लड़ो जिकंगना तुन पसंद नहीं तुसी मंडी जाके उने लेक्शन सी उत्थे जाके विरोध कर दे गल कर दे पर एक एरपोर्ट ते जड़ा कम होया है एक गल्त होया है पर वो कुडी जिने सब कुछ ताखते रखके एक कम किता है क्योंकि ओदे मंच टीस सी ही ओएक कुडी दा फरज निबागी देश दी कुडी दा नहीं निबापाई लेकिन ओदा परिवार ओदे नाल खड़े है जिदारी चर्चा हो रही है यह भी बहुत वड़ी गल है ते किसानी अंदोलन नाल गल जुड़ी हुई है मेरा क्योंकि म मैं तुसी देख दे रहने हूं मैं सिर्फ पजनी नहीं होंदा मैं अपने विचार भी रख दा अपने देश लई अपने प्रदेश लई हो इसलए कि साड़ा सारे आदा फर्ज भी बंदा है कि ते सी जा रहे है कोई गल हुई है तो ओदे बारे गल करना साड़ा फर्ज बं बंदा कि यह था टके टके ते बैठियाने और गल्त सीगा ओदा ओदे मंच टीज सीगी ते उन्हें टीज पूरी किती है तो मैं और उस गल नू लेके उस कोडी नाल खड़ा है जो मेरी माँ पर अनू भी कोई कोई कोगा ता असी भी नहीं रुकांगे और एक अलग सेनेरि दागदार हो गया उन्हें देखो की उन्दा पर प्रमात्मा सब्दी रक्षा करें एनू समझो सारे ते मेरा पखे ही है मैं इस थपड़ा थपड़ कानदा समर्थन नहीं करता है गल्त हो है मैं फेर कह रहें पर जेडाव कुडी ने कम किता सब कुछ पो लेके अपने कदे वी सिख ते हिंदू फुलविंदर को जड़ी सिख ते कंगनार नौ जड़ी हिंदू है इनू इस एंगल तो प्रोस्या ना जावे क्योंकि बिल्कुल भी इस एंगल दा पक नहीं है एक कुडी ने जिदी मा भी हैगी एक कुडी दी मा वास्ते उच के आसी और कुडिय है और स्टेटमेंट भी आम जंतानों एक तो मैं लागना है थो अपनी जड़ी वी गाल है ओ ओसे एंगल ते रखन जड़ी होई है ओनों हिंदू ते सिख दू इना दे बिच पाड़ पान ओली गल ना करन जोड़न आली गल करन ते बस ऐसे वास्ते मैं लाइव आयां ते ब